मुखबत की तलाश में भटक रहे हो, पागल हो तुम मुखबत तुम्हें खुद तलाश लेगी जब परबादी लिखी होगी तुम कि कुछ खराब लिखा, कुछ गजब लिखा कुछ खराब लिखा, कुछ गजब लिखा है, जो उनसे कह नहीं पाए, वो सब लिखा है कुछ खराब लिखा, कुछ गजब लिखा है, जो उनसे कभी न कह पाए, वो सब लिखा है और नहीं लिखी गीता, कुरान, रमायन मैंने और नहीं लिखी गीता, कुरान, रमायन मैंने बस एक किताब लिखी और उसमें तुझे रब लिखते कि यूँ तो तुम हमसे कहते हो कि तुमें हमसे हमदर्दी बहुत है कि यूँ तो तुम कहते हो तुमें हमसे हमदर्दी बहुत है तो पास क्यों नहीं आते हैं जब जानते हो कि सर्दी बहुत है और एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहां हम लोग कभी ऐसा होता है कोई लड़की हमें पसंद होती है उसे पटाना चाहते हैं पर उसे पहले दोस्ती गर बैठते हैं कि हाँ पहले उसे दोस्त बना लो धीरे- उसे लिखाता है कि काश इजहार पहले हो जाता दोस्ती में थोड़ी देरी होती अगर ऐसा हो जाता तो आज मेरी अच्छी दोस्त ना होती मेरी होती कि काश इजहार पहले हो जाता, दोस्ती में थोड़ी देरी होती, अगर ऐसा हो जाता, तो वो मेरी अच्छी दोस्त ना होती, मेरी होती कि न जाने मर्जी थी खुदा की, या किस्मत ने खेल रहा चाया था, जिसे जाना था मेरी जिंदगी से, वो मेरी जिंदगी में मेरी जिंदगी बन कर आया और ऐसा है, जैसे हमें पता चल जाता है कि चल रही है किसी ओर से, लेकिन हमारे साथ भी बन दी अभी भी लोयल है, लोयल होने का सिर्फ दिखावा कर रही है तो उस पर लिखाता है कि खुद को reference मिलेता हुए कि मेरी जिंदगी मेरी जिंदगी से जुदा हो गई है पास तो है मेरे पर कहीं गुमशुदा हो गई है उसके वापस आने की उम्मीद भी कैसे लगाऊं यारो सुनने में आया है किसी और पर फिदा हो गई कि बुरे कामों के भी कुछ अच्छे अंजाम होते हैं कि बुरे कामों के भी कुछ अच्छे अंजाम होते हैं क्योंकि मशूर तो वो लोग भी होते हैं जो बदनाम होते हैं कि जता नहीं रहा बता नहीं रहा पर वो एक काम नेक कराया है कि जता नहीं रहा बता नहीं रहा पर वो एक काम नेक कराया है अपना सब कुछ लटा कर भी खुशी से जूम रहा है एक बाब अपनी बेटी के लिए अपना घर बेग कराया है